कि आपको डांसफोर्ज ओफ है मीट्रीक्स आंसमोग भुता है लिए आdsभी यूज का परिवर्ध कोई भी आप धीया हूआ रहेगा उसका पत्रयूकर कैसे घ्याद करते हैं उसका परिवर्थ करते हैं तो देखें हम लिखते हैं आप योगा लाता है पड़ी वर्थ आसान है किसी भी मैट्रिक्स में रो को कॉलम में चेंज कर दिए या तो उसके आफ़व किसी तो को को रोलं ओर सकता है कोई बी ट्रेंटिक्स हो सकता है या को एक लूub या इसको ब्हों बढ़ाना तो देखें जीने रहें कि ट्रांस्पोल्स कि अफ मैट्रिक्स हिंदी होता है आप भी हो का परिवर्थ आप भी हो का परिवर्थ जो बोले हैं उसी को लिख देते हैं किसी आप भी या किसी मैट्रिक्स एके रोज रोज पंक्तिया जिथा कॉलंग्स अस्तंभाओ को परस्पर बदलने परस्पर बदलने बदलने का होता इंटर चेंज बदलने से एक नए आप भी का निर्मान होता है जो आप्यों एका परिवर्थ कहलाता निर्मान होता है जो आप्यूं। एका ट्रांस्पोस ट्रांस्पोस अलाता है अब यू एके परिवर्थ को एडेस या एका पावर्टी दुवारा निरूपित किया जाता है आप यू एके ट्रांस्पोस को ट्रांस्पोस को एडेस या एका पावर्टी देख लिएडेस या एका पावर्टी दोनों का मतलब एक ही होता है है ऐसा अगर कहीं भी लिखा हुआ है तो समझे लिएका क्या है ट्रांस्पोस है यह क्या है ट्रांस्पोस है द्वारा कि नॉट किया जाता है किया जाता है अर्थाक लेट एक कोई मैट्रिक्स है इसका ओडर लेता है यहां दिएगा इसका जब ट्रांस्पोस मालूब करें तो वह देखे क्या होता है क्या क्यों सिर dif ट्रांस्ट दीजिए क्योंति चाहता है रो प्रक्रांस को प्रच बदलने से मतलब अलनूब बदल्लेगा कोलम पे यहाथ को कॉझम बदल जस्ए मतला है यह इक है ट है नurlけलं यह रोम बदलेगा किसमें पल छीशक बह草त में यह हो जाएगा ए से आई ज्याम दीजिए और इसमें एम रो एंड कोलम बदलेगा यह हो जाएगा एंड बार एंड कर देख लिए है आपको ट्रांस्पोस चाहे कोई भी आप यूदिया हुआ रहेगा उसका पड़िवर्थ कहेगा ज्याद करने के लिए ऐसे रो कॉलम को लिखना है तो अभी है अभी जो पढ़ाएं हैं आपको ट्रांस्पोस मेंत्रिक्स तो इस पर एक एग्जामपल देख लिए कि वाएग्जामपल से जांप पर जांब कर दो कि एइस कर तो किसी भी और का हो सकता है 235601 इसमें कितना है दो रो है यह फास्ट रो और यह सकेंड रो फास्ट कोलम से केंड कोलम थी थर्ड कोलम इसका मतलब इस मैट्रिक्स का ओडर हो गया टू बाइथरी रो को पहले लिखते हैं और को बाद में इसका अब जाएगा तू बाइथरी तो एडैस या एपापावर टी याद करें याद करें जान देजिएगा एडैस या एपापावर टी याद करें है यहां यहां यह बनाएं है आपको को बदल देना है कि से को यह कम करना यह क्या है रूब यह किसमें बदल जाएगा यह रूब है किसमें बदल जाएगा सब्सक्राइए बदल जाएगा जैसे ही रो को बदल है को आपने बदला किसमेंहों इसका आप बदल गिया होगा तो इस तरह से कोई आची आपको प्रोपर्टी देखा मोल्टिकलीकेसं प्रोपरती देखा ठीक उसी तरह से इसका भी पड़िवर्ट का अब देखेंगे निटोपिक होगा आपको प्रोपर्टीसका है? प्रांस्पोज औप मेट्रिक्सका मतल overthATION का अभीयों के परिवर्थ का गुन प्रोपर्टीस पहला प्रोपर्टी है किसी वी मैट्रिक्स double transpose उस matrix के equal होता है किसी भी matrix का double transpose जो है जो matrix रहेगा वही होगा A dash फिर A dash यह किसके बड़ा बड़ होता है याद रखिएगा A का double dash किसके equal A B का double dash B C का double dash C मतलब किसी भी matrix का दो बड़ा का transpose करेंगे तो जो पहले matrix था वही प्राफ होगा इसको prove करके दिखाते हैं इससे भी जाई है पुस्ता है बोड एक जाम में objective में objective में यह सब question दाता है late कर लेते हैं A कोई matrix है इसका order लेते है A I Z M by N आपके book में digit वाला जामपन दिया है या उसकर सवाल भी दिया है बनाने के लिए इस method को सीखी यह अच्छा है इसलिए A dash A dash का मतलब है यह हो जाएगा A Z I क्या होगा A Z I N by अभी तुरत पढ़ा है row को बदल देना है किसमें? column में यह row बदल गया किसमें? column में यह हो जाएगा A I Z और यह फिर हो जाएगा M Y N पतलब यह के बड़ाबर होगी है याद रखिएगा A का double dash क्या होता है? A होता है किसी भी आप यूग का double transpose उस आप यूग के क्या होता? equal होता है दूसरा properties है पहले इसको लेखते दे दूसरा property है दो आप यूग को जोड़ेंगे जब उसका transpose करेंगे तो अलग-अलग आप यूग के transpose के योगफल के क्या होता? बड़ाबर होता है दो आप यूग के योगफल का transpose अलग-अलग आप यूग के योगफल के transpose के क्या होता? equal होता है ऐसे सब्सक्राइब कर लेता है याई जी एक बात ध्यान दीजिए यहां यह और भी एडिशन है तो दो आप योगा एडिशन तभी संबब होता है जब कि दोनों का ओडर से होता है इसका और अगर M by N है तो बी का भी order M by N भी लेना पड़े है एंड वी इसकर टू पी आईज एम ऐडिशन यह और दोनों का सेंज होता है इसलिए तो में एड़ यहां एडिशन है इसलिए M by N करेंगे लो बदल जाया किसमें कॉलम में रोप सेंज होगा किसमें यह होगा यह लुगा इस यह बार एंख कर डू जंब है एंड बार एंब कर लुग ना अब इसका है और फैल निकाले कि इसका है क्लेने लुनिकाले में दॉनों क्या होगा एक को रोगा कि एपलस दी है यह यहाइज टॉदि के दॉद्ध कर्णे प्लेस दॉद्धितार प्लेस दिजिए एमबा एन-च दॉनों का ओडर से मैं यहाइज दॉद्ध एगा इसलिए A प्लस B का डैस डैस करेंगे तो रो बदल जाएगा किसमे कॉलम में रो किसमे बदलेगा यह होगा A G I प्लस B G I N by M आप इसको अलग अलग लिखें A G I N by M प्लस B G I N by M यहां देखिए यह A डैस के इक्वल है इसका वेलू क्या है A डैस और उसका वेलू कितना है B डैस यह प्रूफ हो गया आपका यह क्या हो गया प्रूफ तो याद रखिएगा दो आप यू के एडिशन का ट्रांसपोल्स तूनों आफ्यों के ट्रांसपोज के ऐडिसंगे एक्वार ही Army चरना प्रोपरणी है जिसे कि दो मेट्रीक्स का सब्टरिक्शन उसका ट्रांसपोज तो अलग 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 मेट्रीक्स के ट्रांसपोज mús डेフ्रेंज के क्या होता इक बडर होता है इस तरह से सब्ट्रेटरों के अधिशन के लिए और से सब्ट्रेक्षं में क्या करते हैं या को रोस्पोंडिंग से क्या करते हैं मैनस करते हैं वность डूना का ऑडर से सब्ट्रेक्शन संबह है ऐ डैस तो रो बदलेगा prin tilluest n by m इस तरह से अब a minus b इसमें से घड़ेगा तो corresponding element से घड़ता है aij minus bij m by m इसका dash लेना है बदलेगा ij ji ij ji m by n n by m फिर अलग अलग लिखेंगे इतना aji n by m minus bji n by m इसका value देखें aji n by m का क्या है a dash है a dash फिर bji n by m का क्या है b dash तो b dash a minus b का dash is equal to क्या होता है a dash minus b dash फिर है चौथा property बहुत important property है बार-बार objective पुछता है बोड़े जाने अगर product में रहेगा दो matrix और उसका transpose लेंगे तो क्या होगा a b का dash is equal to होता है b dash into a dash a dash b dash नहीं होता है a b का dash is equal to होता है b dash into a dash पतलब जो बात में रहा था वह पहले आता है इस तरह से पी क्यू का dash q dash into p dash b c k dash c dash into b dash अब वही प्रोपडिज बताएं प्रोपडिज बताएं रहे हैं तो अधा प्रोपडिज है यह देखो a b into a b प्रोडेक्ट में है इसका dash होता है यह objective में पूछता है और लड़का मिस करता है इसको बनाने में क्या देदेगा तुमको AB का dash is equal to 4 option दिया हुआ रहेगा A dash into B dash, B dash into A dash, AB का dash इस तरह से none of these तो देख लिए जो बाद में होता है वो पहले होता है इसमें मार लिए गाने तो लड़का सम्भार देता है A dash into B dash, Plus वला उसको जातर आता है यह पलस दी का dash A dash b dash गल्फ हो जाय रहा दी डैस क्या होता है लिए इस तरह से कोई भी रहेगा से डाइस रहेगा क्यों क्योंक्राइव डाइस रहेगा तो Q dash into P dash, BC रहेगा BC का सब्सक्राइब सब्सक्राइब अच्छा है इसको देखिए यह देखो प्रोडक्ट में है तो बोले थे दो आग्यों का अगर मुटिप्लिकेशन होता है तो फॉर्स्ट का कॉलॉम सेकेंड का रो इक्वल होना चाहिए इस तरह से मानें यह जो सकंडिशन का फुर्पिल करें पिर इसका इदा और न olsun करें में दों हो कि इद्र mouvement इसका क्या बनेगा यहां लेंगे मिया इसका कोलम इसका क्या बने न्यायों पिर आप इसका क्या बनेगा रोग बाइटी अब तो इसका डेस करेंगे तो जी आई एंड बाइएं एंड बीडेस जुब वोगा वोगा वीके जी निकालेंगे यह क्या निखाले देखोर इभी एका यह यह एई जी एम बाइए और भी का वैल्यू है बीजे की इन बाइपी देखिए इसको मैंटिप्लाय करते हैं सिग्मों क्योंकि मॉल्टिप्लाय करके को एड किया जाता इसके सिंह और यहां एन इन इंड रो है ये एन एन समाप्त और यह होगा आपको बताया थे जो समाप्त होता है इसका ओडर होगा एम बाइक होगा अब देखिए ना एवी का डैस इसका क्या निकालेंगे डैस निकालेंगे डैस तो रो बदल जाएंगा कॉलम में आई जी हो जाएगा जी आई शिकमा तो रहेगा ही और ये हो जाएगा जाए जा आई और ये बी कि जी ऑर ये होगा प्यवाइब बारिन एक्वैस्ण आप क्या करना हces बीडैस का भेु exist क्यों किस्ता निकालना है था दिए देस का देखिए इधार देता है जाए यह एडस एडस देस प्राफ्ट है वहां देखिए दी के जए दी बार एन इंटू एडस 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 है एज़ाई एन बार एन इसका कॉलम इसका रोग है इसको मल्टिप्लाइ करेंगे यहां एन एन समप्त होगा नहीं लेखेंगे सिग्मॉग जे इसकाल टुटू एन वन टुटू एन वन टू हां वन टू एन पी के जी जी इस ए और यह देना है प्रीवा एन क्या होगा यहां देखे एजिए आई बीके जे हैं जैसे यह तो एलिमेंट है ना टू इंटू थरी लिखिए इंटू टू लिखिए एक्वल बात है अब्बिकीजे अजया आपको खौँ में लिख सकते हैं इजयाई इन्तू बीकेज़ बीकेज़ इंड्न आप equation 1 & 2 को देखिया RHS equal है LHS क्या होगी equal होगी देखेंगे from equation 1 & 2 from equation 1 & 2 यह AB का डैस जो होता है वो इक्वल होता है वी डैस इन्टु एडैस का आप जो किसी भी मैट्रिक्स में किसी भी मैट्रिक्स में आगर हम एसकेलर से multiply करेंगे उसका अगर transpose लेंगे तो एसकेलर बाहर हो जाएगा और फिर अब योगे ट्रांस्पोज के प्रोड़क्ट में हो जाता है कि इन्टू एका डैस इस इक्वार्टू होगा की इन्टू एडैस यह कि इसकेलर के इसकेलर के इसकेलर जा कॉंस्टेंट भूली कॉंस्टेंट लेक्ट कर लेते हैं एक कोई मैट्रीस है याइज एम बाइन एम बाइन एडैस करेंगे एडैस का मतलब यह रूब बन लेगा पॉलम में यह होगा एजी आई एजे एन बाइन एडैस ना के इंटू ए के इंटू ए के इंटू ए के का विज्यू है याइजे एम बाइन और यह होगा के सी मर्जिक्ला होगा इस तरह से के ए आइजे एम बाइन एक डैस देश कियी है यहां के तो रहेगा ही और यह दो और और यहां ऐए जी आई है और एंट न बाइन इस तरह से के जुन जाए और यह होगा एजी आई और यह दो देखिए यह है एक्वर्ग हो गया है आप फोपर डिजग था इसका अब है फिर सम्मित आभी होता है स्वागोर्ड सबी मैट्रिक्स दिसम्मित आभी होता है स्वागोर्ड और उसको देखेंगे बारी बारे सवाद मनाने के लिए है और बोर्ड एक्जाम में अब्जेक्टिव रहता है symmetric, SC symmetric और orthogonal symmetric होगा संहित of you संहित of you और क्या कहते हैं orthogonal होगा lump ते रitted लेक्ष्षम्न यह हम दो इंगलिस होता है symmetric matrix symmetric मैट्रिक्स इसमें एक बात ध्यान रखिएगा से मैट्रिक्स स्कूर मैट्रिक्स का होगा किसी भी मैट्रिक्स का यह सम्मित और विसम सम्मित नहीं होता है जब केवाल एक होगा किवल एंड़िक्स का समेंट्रिक और वी मैट्रिक्स और एक इसके बाड़ेमें période कोई जार स्कूर मैट्रिक्स एलैंच inappropriate neste मै्ट्रिक्सि फथे दे जया आला ज़िए इस चीज़ को याद रखना है कोई भी मैट्रिक्स दिया हुआ रहेगा स्कॉर मैट्रिक्स और कहें कि यह सिद्ध की यह से मैट्रिक्स है उसका ट्रांस्पोज निकाले हैं अगर उस मैट्रिक्स के से इक्वाल हो गया तो बोलेंगे यह क्या है से मैट्रिक्स के लिए कंडिसान एडास इस इकल टू एडास से मैट्रिक्स एक जांपल से देखिए लेंट कर लेते हैं टू ओडर का हम पहले संधाते हैं 2331 ध्यांदी जिएगा यह क्या है स्कॉर मैट्रिक्स है एक आउडर है टू बाइटू इसका ट्रांस्पोज की जिए रो बतलेगा कॉलं में और चल्जों जाएगा कॉलं में यह है किसमें चल्जों जाएगा कॉलं में तुछ तरह के आपनीओ को हम लोग बोलेंगे संधाभियों से मेंट्रिक मैंट्रिक से एक से में जब भी होगा स्वाइर मैंट होगा कि यहें ततरी कि देख्ञा है एक सब्सक्राइब लिख तरीका यही है दो टो ट्री है अगरख 203 सест कि को द्रीव ट्रीए घज глазना कर governor मानते हैं 123 रो में लिखेंगे तो कॉलम में भी लिखिए अगर हम 5 दिये यहां 6 दिये तो इधर भी होना चाहिए 256 तो इधर भी होना चाहिए 256 जो एजिमेंट देना है यहां दे दीजिए इसका डैस की जिएगा हमेशा यह होगा अध्य ट्रोंप क्लेम में तो सब्सक्राइब सब्सक्ता है फ abonnés करो ढदले को यहीं बेराइब छेंधी में है लेकिन मैट्रिक्स जो प्राप्त हुआ है जो किसके इक्वाइब आई से मैट्रिक्स को मैट्रिक्स है कि अग्पर आप अब है विष्ण सम्मीद यह भी आपको स्कुएर मैट्रिक्स ही होगा विष्ण सम्मिट आप भी इंगिस होता है SQ symmetric matrix क्या होता है SQ symmetric matrix सम्मिट और विसम सम्मिट सम्मिट में होता है A dash is equal to A कोई सम्मिट में होता है A dash is equal to minus A कोई SQ matrix कोई SQ symmetric matrix सम्मिट के लिए A dash is equal to minus A इसको याद रखना है A dash is equal to minus A विसम सम्मिट के लिए A dash का value minus A होना जाए अब एक एक्जांपल देके clear हो जाएगा लेट कर लेते हैं एक कोई matrix है अले two order का उसके बाद three order का देंगे एक बात याद रखिएगा SQ symmetric matrix का diagonal element हमेशा 0 होता है हमेशा क्या होता है 0 बताएं क्यों 0 होता है यह दा here I 10 यह अगर यहां पॉल जिए इस देना पड़ेगा आप इसòका यहां क्या जीरल मानने का तरीका है माइनस थ्री जीरो गोर से देखें यह किसके एक्वल है एक एक्वल है कि नहीं तो यह डैस इकल टू क्या हो यह माइनस तो जैसे ही एडैस माइनस ए होगा इसको हम लोग क्या बलेगे विशंस कर दिता दिया तो अचोग है एस स्क्यू सामेट्रीक मेस्ट्रिक इसक्यू सेमेट्रिक तो और इक एक अभी तीन ओडर वालता में इस पर देता है कि आभी उले लिए तीन ओडर बला है लेना है दागनल एलिमंट जीरो कि आप एब दीए जिदहर निगेटीव निगेटीव भी दीजिए तरीका से मानने का यहां जीरो जीरो बदले का कॉलम में 0 A B मानस-A 0C-B-C-0 3 x 3 कर यह है, अब आप मानस से मृटिपिलाइ करते हैं 0 A B-A 0 C-B-C-0 देखें यह मानस A के ईक्वल यह तोटल A का वेल्यू है सब्सक्राइब एक यहां से इंपॉर्डेंट प्वेस्टन जो बारबार बोर्ड में सुछता है यह देखें इदी का है वैज है मैंस्टेक्र लिए आहिए क्यों वयां क्या होता हुआ जीरो होता है यह क्या सुछ इस्प्र prep में का डाइगोनल एलिमेंट दाइगोनल एलिमेंट ऑशीडू होता है अब यह कैसे होता है इसको भी बताया जाएगा जया जार जाल डैगोनल एलिमेंट यह जों के आख देंगे जीडोके अलबां कोई और्थो गोनल मैट्रिक्स यह आपके नहीं है लेकिन देश सिन्हा में है आजी सर्मा में है किसी भी बूप से बनाईएगा तुहां प्रॉब्लम होगी इसलिए बता देते हैं लंब आपके और्थो गोनल मैट्रिक्स हमेशा याद रखिएगा समेट्रिक की समेट्रिक और और्थोगोनल के लिए आपके ही होगा कोई दूस्का मैट्रिक्स लगा और्थोगोनल मैट्रिक्स यह और्थोगोनल मैट्रिक्स लादा है और्थोगोनल मैट्रेक्स यह पार्ट वन में भी है यह और्थोगोनल मैट्रेक्स कहलाता है यदि एडैस इंटू ए इसकल तो आई इस कंडिशन को याद रखना है एडैस इंटू ए इसकल टू आई इसकल टू उनीच मैट्रेक्स एक आई आप वियू होता है क्या होता है एक आई या तस्मका प्वियू एक आई आप वियू ए अगर टू बाइटू का होगा सब्सक्राइब करेंगे दोनों को मल्टिप्लाइ करने के बाद अगर आई प्राप्ट होता है उसको हम लोग बोलेंगे और्थोगॉनल मेक्स कि आज इतना ही रहेगा इस विडियों में अगला विडियों में हम आप लोगों daytime इसका AAA सब्सक्राइल करें अगर आपलों को अच्छा लगें इसको सेर कीजिएगा अगर कोई दिक्कत है तो कमेंट मिं जरूर लिखिएगा तैकि हम अगले विडियो में इसको परेसानी मतलब इस परेसानी को दूर कर सकें धन्यवाद